हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel concept with Satyendra में। मैं हूं अविनाश सिंह और हम कर रहे हैं आज 9 मार्च 2021 की Current Affairs. तो हमारा जो पहला टॉपिक है संयुक्त राष्ट्र खाद्यान्न बर्बादी सूचकांक 2021। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम किसने जारी की है उसकी बात करें तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम और उसका साझेदार संगठन है डब्ल्यू आर ए पी, उसने जारी की है। यू एन ई पी का जो मुख्यालय है नैरोबी केन्या में है। 5 जून की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बहत्तर में, तो तभी से ये हमारा मनाया जाता है हमारा पर्यावरण दिवस। ठीक है, याद रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम और डब्ल्यू आर ए पी ने मिलकर जारी की है संयुक्त राष्ट्र खाद्यान्न बर्बादी रिपोर्ट। इस रिपोर्ट के अनुसार बात करें तो 2019 का डेटा है इसमें, तो 2019 में टोटल तिरानवे पॉइंट वन करोड़, 93.1 करोड़ टन खाद्यान्न बर्बाद हुआ है पूरे विश्व में, जो कुल वैश्विक खाद्य उत्पादन का कितना है 17%, यानी कि कुल खाद्यान्न उत्पादन हुआ उसमें से 17% हमने बर्बाद कर दिया। यह है हमारी रिपोर्ट का मूल डेटा। और कितना है मात्रा की बात करें तो कितना बर्बाद हुआ है 93.1 करोड़ टन। बर्बाद हुए खाद्य में से इकसठ परसेंट खाद्यान्न घरों से बर्बाद हुआ है। घरों में ज़्यादा हम खाना बना लेते हैं फिर फेंकते हैं उसको या फिर जो भी करते हैं उसका, तो वो इकसठ परसेंट है। छब्बीस परसेंट खाद्य सेवाओं से, रेस्टोरेंट वगैरह, और तेरह परसेंट खुदरा क्षेत्र से बर्बाद हुआ है। भारत की बात करें तो भारत में घरों में बर्बाद हुए भोजन की मात्रा लगभग कितनी है, 6.87 करोड़ टन। और हिसाब लगाएं प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष कितना किलोग्राम खाना बर्बाद हुआ है भारत में, तो 50 किलोग्राम, यानी कि एक साल में एक व्यक्ति ने करीब एवरेज 50 किलोग्राम खाना बर्बाद किया है। कहीं पर ये नसीब नहीं है, भूखे लोग सोते हैं और कहीं ये बर्बाद भी हो रहा है। तो इस चीज़ को हमें देखना होगा आगे, अगर हमें भुखमरी वगैरह को ख़त्म करना है या फिर गरीबी को भी ख़त्म करना है तो ये देखना होगा कि खाना हमारा बर्बाद ना हो। बात करें विश्व में अमेरिका की, तो अमेरिका में कितना खाना बर्बाद हुआ है, 1.9 करोड़ टन। और प्रतिवर्ष प्रति व्यक्ति का अनुपात देखें तो यह उनसठ किलोग्राम है, भारत से ज़्यादा है, लेकिन यहाँ की जनसंख्या कम है भारत से, इसलिए यहाँ पे खाना तो कम बर्बाद हुआ है लेकिन प्रति व्यक्ति अनुपात ज़्यादा है। वहीं चीन की बात करें तो चीन में सबसे ज़्यादा खाद्यान्न बर्बाद हुआ है 9.2 करोड़ टन। भारत का कितना था 6.87 करोड़ टन और वहीं चीन का है 9.2 करोड़ टन। चीन की जनसंख्या भी ज़्यादा है फिर भी इसका अनुपात भी काफ़ी अधिक है। प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष 64 किलोग्राम, चौंसठ किलोग्राम खाना बर्बाद हुआ है। तो अगर ये खाना बर्बाद हुआ है हमारा वो ना हो तो हमारी ये 17% जो खाद्यान्न टोटल पैदा हुआ है तो यानी कि 17% हम आबादी को उपलब्ध करा सकते हैं। इतना ही खाना अगर हम आज जो हमारी लोग हैं जो भूखे सोते हैं उनको उपलब्ध करा दें तो हमारी जो भुखमरी है वो ख़त्म हो जाएगी एक तरह से पूरे विश्व में।
तो देखना होगा कि खाना बर्बाद ना हो, कोल्ड चेन जो होती हैं, सप्लाई चेन, इनको अच्छे से मैनेज करना होगा। और जब ट्रांसपोर्टेशन होता है उसमें जो खाना बर्बाद होता है या फिर जो कोल्ड स्टोर की कमी की वजह से बर्बाद होता है उसे हमें इंडिया में साथ ही साथ पूरे विश्व में कम करना होगा। चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। अगला टॉपिक है हमारा डीआरडीओ की S F D R. S F D R मतलब सॉलिड फ्यूल डक्टेड मिसाइल, जो टेक्नोलॉजी है वो विकसित की है, उसका परीक्षण भी किया है। डीआरडीओ यानी कि रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने आठ, आठ मार्च को सॉलिड फ्यूल डक्टेड रैमजेट, जो एस एफ डी आर है, solid fuel ducted ramjet missile technology का सफल परीक्षण किया है। यह परीक्षण कहाँ पे हुआ है? उड़ीसा के चांदीपुर स्थित एकीकृत परीक्षण रेंज में। ग्राउंड बूस्टर समेत इसमें जो भी सिस्टम थे वो सभी ने अच्छा प्रदर्शन किया है, मतलब पूरी तरह से सफल रहा है ये परीक्षण। यह missile solid fuel ducted ramjet तकनीक पर आधारित है। यह तकनीक भारत और रूस द्वारा संयुक्त रूप से विकसित की गई है। तो किसने विकसित की है? डीआरडीओ और जो रूसी की एजेंसी है उसने, यानी कि भारत और रूस ने मिलकर ये टेक्नोलॉजी विकसित की है, ये तकनीकी विकसित की है। डीआरडीओ की जो एसएफडीआर का परीक्षण किया है रूस और भारत ने मिलकर। अब मतलब कुछ ही देशों के पास ये टेक्नोलॉजी अभी है प्रेजेंट में, अधिक देश इसके लाभान्वित नहीं हुए हैं। तो भारत की जो उपलब्धि है वो काफ़ी अच्छी, काफ़ी बड़ी उपलब्धि है और इसका हम प्रयोग करके काफ़ी आगे जा सकते हैं जो हमारी मिसाइल टेक्नोलॉजी है उसमें। यह मिसाइल भारत की सतह से हवा में, हवा से हवा दोनों ही मिसाइलों को बेहतर प्रदर्शन करने और उनकी स्ट्राइक रेंज को बढ़ाने में मदद करेगी। इस मिसाइल की मारक क्षमता कितनी होती है? 100 से 200 किलोमीटर। भारत में एसएफडीआर परियोजना का लक्ष्य लंबी दूरी की मिसाइलों के प्रबंधन प्रणाली तकनीक को उन्नत करना है। इस प्रणाली में फर्स्ट मॉडल लेटेस्ट रॉकेट के साथ साथ smoke nozzle less missile booster शामिल है। यानी कि ये तो टेक्निकल वर्ड है, इनको ना जाने कोई दिक्कत नहीं है। यह प्रणाली एक ठोस ईंधन वाले वायु श्वास रैमजेट इंजन का उपयोग करती है। रैमजेट इंजन जो हमारा तीन मैक से मिनिमम स्टार्ट होता है और ये क्या करता है, जो वायुमंडल में जो हवा होती है उसको दबा के अपनी गति में यूज करता है, यानी कि तीन से छः मैक तक ये अच्छी तरह से काम करता है। और जब इसको थ्रस्ट करना होता है, यानी कि इसको थ्रस्ट की ज़रूरत पड़ती है, ये हवा में ही काम करता है, ये वायुमंडल से बाहर काम नहीं करेगा, ठीक है, ना ही ये जब इसको थ्रस्ट मिलेगा जब तक शुरू से, जैसे हम इसको कोई भी मिसाइल के द्वारा या फिर किसी भी रॉकेट के द्वारा जब तक हम इसको उड़ाएंगे नहीं ऊपर, तब तक ये काम करना शुरू नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि ये वायुमंडल में जब हवा होती है उसी के द्वारा प्रयोग करता है, उसी को अपनी एयर प्रेशर को, हवा को दावित दबा के ये अपनी गति में यूज करता है। अगला जो हमारा टॉपिक है स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ। कब हम भारत आज़ाद हुआ था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, तो 2022 में हमारी पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई जाएगी स्वतंत्रता की। तो इसका जो जो आयोजन है पचहत्तरवीं वर्षगांठ का पिचहत्तर सप्ताह पहले से ही किया जा रहा है। पिचहत्तर सप्ताह पहले से ही कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है जो हमारी पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई जाएगी उसके लिए। सरकार ने स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में राष्ट्रीय समिति गठित की है। तो समिति में कितने सदस्य हैं? दो सौ उनसठ, यानी कि इसके लिए एक राष्ट्रीय समिति भी गठित की गई है। अध्यक्ष कौन है? प्रधानमंत्री। दो सौ उनसठ उसमें सदस्य हैं। यह समिति राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर विभिन्न कार्यक्रमों की तैयारी के लिए नीतिगत दिशा निर्देश देगी। यानी कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय, भारत और विदेशों में भी इसके जो कार्यक्रम हैं वो आयोजित किए जाएंगे। पचहत्तरवीं वर्षगांठ को आज़ादी का अमृत महोत्सव के रूप में मनाया जाएगा। अमृत महोत्सव पचहत्तर साल हो जाती हैं तब मनाते हैं, तो वही मनाया जाएगा अमृत महोत्सव के रूप में। बारह मार्च दो हज़ार इक्कीस से शुरू हो जाएंगे ये अमृत महोत्सव के जो कार्यक्रम है उसके अंतर्गत जितने भी कार्यक्रम है पचहत्तर सप्ताह पहले यानी कि बारह मार्च से शुरू हो जाएंगे। बारह मार्च को ही क्यों? क्योंकि बारह मार्च को सभी ने याद होगा तो दांडी मार्च हुई थी गांधी जी की, जब हमने नमक सत्याग्रह गांधी जी ने शुरू किया था, अर्थात जो छिहत्तर अनुयायियों को या अठहत्तर अनुयायियों को लेके, अठहत्तर अनुयायियों को लेके जब गांधी जी चले थे, जब हमने आंदोलन शुरू किया था सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है, तब क्या था कि गांधी जी दांडी की यात्रा पर निकले थे, तो बारह मार्च को ही निकले थे। तो इसी के उपलक्ष्य में हमने ये बारह मार्च से ही शुरू करने का फैसला किया है। अगला जो टॉपिक है हमारा बजरंग पूनिया के बारे में है। बजरंग पूनिया ने गोल्ड मेडल जीता है, गोल्ड मेडल जीता है और वो विश्व के नंबर एक पहलवान यानी कि रेसलर बन गए हैं। बजरंग पूनिया ने मोटेयो, मोटेयो पेलिकॉन में चल रही, जो कहाँ है ये मोटेयो पेलिकॉन? रोम में, इटली रोम में है। मोटेयो पेलिकॉन में चल रही रोम रैंकिंग सीरीज में स्वर्ण पदक पर कब्जा कर लिया है। बजरंग पूनिया पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग के फ्री स्टाइल इवेंट में जो फाइनल हुआ था उसमें मंगोलिया के, मंगोलिया के जो रेसलर थे उनको हराया था और उन्होंने जो पहली रैंकिंग है वो प्राप्त कर ली है इंटरनेशनल या फिर वर्ल्ड जो पहलवानी की जो होती है ना, वो नंबर एक पर आ गए हैं। इस इवेंट में बजरंग पूनिया का यह लगातार दूसरा स्वर्ण पदक है, यानी कि पहले भी एक जीत चुके हैं। तब उन्होंने किसको हराया था? यूएसए के जॉर्डन ओलिवर को हराया था और अपने नाम खिताब किया था। तो अब उन्होंने मंगोलिया के रेसलर को हराया है, पहले उन्होंने हराया था यूएसए के रेसलर को, अब वो दो बार जीत चुके हैं और वो नंबर एक पहलवान बन गए हैं विश्व के। 2018 में भी उन्होंने नंबर एक पहलवान का पद प्राप्त किया था और फिर शीर्ष पर दोबारा से आ गए हैं, यानी कि 2018 में भी वो नंबर एक पहलवान रह चुके हैं विश्व के और 2021 में फिर से आ गए हैं, यानी कि दूसरी बार है जब ये मौका, जब वो पहले खिलाड़ी बने हैं, यानी कि पहले जो रेसलर है पहलवान बने हैं पूरे विश्व में नंबर एक रेसलर।
अगला ही टॉपिक हमारा अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, इंटरनेशनल वुमेन्स डे, प्रत्येक साल कब मनाया जाता है? आठ मार्च को। आठ मार्च को इंटरनेशनल वुमेन्स डे मनाया जाता है। इसे पहली बार कब आयोजित किया गया था? तो न्यूयॉर्क शहर में, जो अमेरिका है न्यूयॉर्क, उसकी राजधानी यूएसए, तो 1909 में 28 फरवरी को मनाया गया था। इसका आयोजन अमेरिका के सोशलिस्ट पार्टी ने किया था। बात यह थी कि उस टाइम पे अमेरिका में महिलाओं को वोटिंग राइट प्राप्त नहीं थे, अमेरिका क्या किसी भी देश में वोटिंग राइट नहीं मिले थे। तो उसी चक्कर में ये महिलाओं के जो राजनीतिक अधिकारों को या फिर जो भी अधिकार होते हैं महिलाओं के, उनको प्राप्त करने के लिए ये आंदोलन शुरू किया गया था। राष्ट्रीय महिला दिवस वगैरह मनाए जाने शुरू किए थे। तो कब शुरू किया था? अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ नौ को। फिर ये क्यों मनाया जाता है? राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक अधिकार, सांस्कृतिक अधिकार महिलाओं को प्रदान किए जाए, उनका विकास किया जाए, इसलिए ये मनाना शुरू किया है हमारे यूएन ने उन्नीस सौ छियानवे में। और एक इसकी हर साल की एक थीम भी होती है। तो आठ मार्च उन्नीस सौ छियानवे को इसको मनाना शुरू किया गया था, ठीक है। और इसकी हर साल एक थीम भी होती है। इस बार की जो थीम है women in leadership achieving an equal future in a COVID nineteen world. Women in leadership achieving an equal future in a COVID nineteen world, ये इस बार की थीम है। आईपीएल 2021 के बारे में अगली न्यूज़ है हमारी। आईपीएल 2021 इंडियन प्रीमियर लीग की जो चौदहवां सीजन है उसका शेड्यूल फिक्स हो गया है, यानी कि कितने मैच होंगे, कहाँ कहाँ कितने, कौन सा मैच होगा, किस टीम के मध्य होगा, ये सारा फिक्स हो चुका है। कौन करता है इसका आयोजन और फिक्सिंग? बीसीसीआई, ठीक है। बीसीसीआई जो भारत का क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है वो करता है इसको। पहला मैच कब होगा इसका? 9 अप्रैल को। वर्तमान चैंपियन कौन है इसका? मुंबई इंडियन और आरसीबी रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के मध्य चेन्नई में होगा शाम साढ़े सात बजे। शाम साढ़े सात बजे पहला मैच होगा 9 अप्रैल को आरसीबी और मुंबई इंडियंस के मध्य। जो पिछला जो तेरहवां सीजन है वो भारत में नहीं खेला गया है, वो दुबई, अबू धाबी, अबू धाबी और शारजा, इन तीन चार जगहों पे खेला गया है, भारत से बाहर यूएई वगैरह में खेला गया था ये तेरहवां सीजन, ठीक है। तो उसमें चैंपियन कौन था? मुंबई इंडियन। तो मुंबई इंडियन और आरसीबी के मध्य होगा पहला मैच हमारा 9 अप्रैल को, ठीक है, याद रखिएगा। और इसमें कुल कितने मैच होंगे चौदहवें सीजन में? तो इसमें मैच होंगे कुल छप्पन, छप्पन लीग मैच होंगे। फाइनल मुकाबला कहाँ खेला जाएगा? अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में, जो विश्व का क्रिकेट सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है। क्रिकेट स्टेडियम में ये विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है। और वहीं स्टेडियम की बात करें तो स्टेडियम जो हमारा नॉर्थ कोरिया है उसमें सबसे बड़ा है, लेकिन क्रिकेट के लिए एक तरह से पूर्णतः समर्पित जो स्टेडियम है उसमें सबसे बड़ा है ये नरेंद्र मोदी स्टेडियम जो अहमदाबाद में स्थित है, ठीक है। याद रखिए कुछ दिन पहले ही मैंने ये भी न्यूज़ बताई थी कि विश्व का सबसे बड़ा cricket stadium Narendra Modi stadium है, ठीक है।
तो ये फाइनल मुकाबला कब खेला जाएगा? 30 मई 2021 को। कहाँ खेला जाएगा? नरेंद्र मोदी स्टेडियम में, अहमदाबाद में। चेन्नई, मुंबई, कोलकाता और बेंगलुरु में 10-10 मैच खेले जाएंगे। वहीं अहमदाबाद और दिल्ली में 8-8 मैच खेले जाएंगे। ठीक है, कहाँ कहाँ कितने मैच खेले जाएंगे ये भी याद रखिएगा। वैसे तो इंपॉर्टेंट नहीं है, बट कभी भी कुछ भी आ सकता है एग्जाम में, तो एक बार देख लीजिएगा इनको भी। तो अगला जो हमारा टॉपिक है क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2021। भारत जो 12 भारतीय विश्वविद्यालय अथवा उच्च शिक्षा संस्थान हैं, उन्होंने क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2021 की टॉप 100 में जगह बनाई है। 12 यूनिवर्सिटी और उच्च शिक्षा संस्थान हैं, उन्होंने टॉप 100 में जगह बनाई है क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में। यह रिपोर्ट प्रतिवर्ष एक उच्च उच्च शिक्षा संस्थान कंसल्टेंसी क्यूएस क्वाक्वारेली साइमंड्स, ये इसकी क्यूएस की फुल फॉर्म है, क्वाक्वारेली साइमंड्स द्वारा जारी की जाती है प्रतिवर्ष। इस रिपोर्ट के चार पैरामीटर होते हैं, यानी कि कौन से कौन से आधार होते हैं वो इसमें बताए गए हैं। Academic reputation, employee reputation, research impact और productivity of institutions research faculty. ये इसमें चार इसके पैरामीटर होते हैं। और इसकी रैंकिंग की बात करें तो सबसे जो टॉप है भारत की जो रैंकिंग है उसमें सबसे ज़्यादा नंबर किसने प्राप्त किए हैं और सबसे अच्छी रैंक किसकी है? आईआईटी मद्रास। इसको तीसवीं रैंक मिली है पेट्रोलियम इंजीनियरिंग के क्षेत्र में। आईआईटी बॉम्बे को मिली है इकतालीसवीं रैंक, आईआईटी खड़गपुर चवालीसवीं रैंक, आईआईएससी बेंगलुरु को अठहत्तरवीं रैंक, जेएनयू को मिली है एक सौ उनसठवीं रैंक, डीयू को मिली है दो सौ आठवीं रैंक, एम्स को मिली है दो सौ अड़तालीसवीं रैंक। ठीक है, तो सबसे टॉप किसने क्या किया है ये याद रखिएगा, आईआईटी मद्रास, तीसवीं रैंक मिली है पेट्रोलियम इंजीनियरिंग के क्षेत्र में। अगला जो टॉपिक है हमारा रेड राइस। रेड राइस के बारे में हमें पढ़ना है। अभी भारत ने यूएसए को रेड राइस निर्यात किया है। इसका कलर लाल होता है इसलिए इसको रेड राइस बोला गया है। यह असम की ब्रह्मपुत्र घाटी में किसानों द्वारा उगाया जाता है। कहाँ उगाया जाता है तो बात करें तो असम की ब्रह्मपुत्र घाटी में, जो ब्रह्मपुत्र रिवर है उसके आसपास का जो एरिया है उसमें उगाया जाता है असम में। इसमें किसी भी प्रकार के रासायनिक उर्वरक का प्रयोग नहीं किया जाता, केमिकल फर्टिलाइजर जो होते हैं उसमें प्रयोग नहीं किए जाते। इसे असम में बाओ धान भी कहते हैं। क्या कहते हैं? असम में बाओ धान, जो वहाँ का एक क्षेत्रीय जो खाद्य पदार्थ है वो है बाओ धान। इसका लाल रंग किसके लिए वजह से होता है? एंथोसाइनिन जो पिगमेंट होता है, पिगमेंट जो होते हैं वो किसी भी पदार्थ को कलर, किसी भी कोई भी पदार्थ है, खाद्यान्न या फिर कोई भी, उसमें पिगमेंट जो होता है उसको कलर प्रदान करता है। तो जो कलर है लाल रंग, इसको किसकी वजह से होता है? एंथोसाइनिन पिगमेंट के कारण। खाने में इसका स्वाद की बात करें तो अखरोट के जैसा होता है। इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू अधिक होती है, न्यूट्रिशन इसमें अधिक पाए जाते हैं, विटामिन मिनरल्स ये सारी चीज़ें अधिक पाई जाती हैं।
इसमें मैग्नीशियम की भी अधिक मात्रा पाई जाती है, जो कई बीमारियों से लड़ने में सहायता करती है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा भी पाई जाती है, जो एंटी एजिंग चीज़ें होती हैं, यानी कि जो हमारी उम्र बढ़ने को रोकते हैं या फिर हमारी बॉडी की जो ऑक्सीकरण होता है उसको रोकते हैं, तो ये उसमें अधिक पाए जाते हैं एंटीऑक्सीडेंट। तो इससे हमारा स्किन अच्छी रहती है और हमारी एज भी कम बढ़ती हुई दिखती है। यह शुगर पेशेंट के लिए भी फ़ायदेमंद है। जो हमारा रेड राइस है, असम के ब्रह्मपुत्र में उगाया जाता है, ब्रह्मपुत्र घाटी में, ठीक है, और इसमें किसी प्रकार का रासायनिक उर्वरक नहीं होता। ये शुगर पेशेंट के लिए भी फ़ायदेमंद है। यह इंसुलिन लेवल को मैनेज करता है, यानी कि इंसुलिन का जो लेवल मैनेज रहेगा तो जो ब्लड में हमारा ग्लूकोज है उसकी मात्रा भी नियंत्रित रहेगी। तो ये सारे काम करता है रेड राइस। तो आज के डिस्कशन में इतना ही, देखने के लिए धन्यवाद।